हेलो सेमेस्टर तीन के लिए जिनका प्रथम गौण और द्वितीय गौण हिंदी है, उनके लिए पेपर पाँच का अन्य एक प्रश्न हिंदुस्तान हमारा है, कविता का सारांश यहाँ प्रस्तुत किया गया है। कोटि कोटि कंठों से निकली आज यही स्वर धारा है, भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। जिस दिन पह, सबसे पहले जागे नवल सृजन के स्वप्न घने, जि, जिस दिन देश काल के दो दो विस्तृत विमल वितान तने, जिस क्षण नभ में तारे छिटके, जिस दिन सूरज चाँद मने, तब से है यह देश हमारा, यह अभिमान हमारा है, भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। यहाँ कवि श्री बालकृष्ण शर्मा नवीन कहते हैं कि करोड़ों देशवासियों के कंठ से यही स्वर निकल रहा है कि यह स्वर निकल रहा है कि यह भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। जिस दिन सबसे पहले नवीन निर्माण की अनेक कल्पनाओं को साकार करने की प्रबल इच्छा जागृत हुई, जिस दिन देश और काल के दो दो विशाल एवं निर्मल तंबू बनकर तैयार हुए, जिस दिन नभ में तारागणों का समूह बिखरा हुआ दिखाई दिया, जिस दिन सूर्य एवं चंद्रमा का निर्माण हुआ, तभी से यह देश हमारा है। इस पर हमें अभिमान है, यह भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। जबकि घटाओं ने सीखा था सबसे पहले गहराना, पहले पहल प्रपंच ने जब सीखा था कुछ हहराना, जबकि जल्दी सीख रही सब सीख रहे थे सबसे पहले लहराना, उसी अनादि आदि क्षण से यह जन्म स्थान हमारा है, भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। यहाँ कविवर श्री बालकृष्ण शर्मा नवीन कहते हैं कि जब से काली काली घटाओं ने आकाश में घने रूप में एकत्रित होना सीखा, आंधी तूफान ने आकाश में ध्वनि करते हुए बहना सीखा, समुद्र में सबसे पहले लहरों ने हिल्लोर मारना सीखा, तभी उसी अनादिकाल के आरंभ में यह देश यह हमारा देश जन्म स्थल है, यह भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। जिस क्षण से जड़ उजकण गतिमय होकर जंगम कहलाए, जब विहसी थी प्रथम उषा, वह जबकि कमल दल मुस्काए, जब मिट्टी में चेतन चमका प्राणों के झोंके आए, है तब से यह देश हमारा, यह मन प्राण हमारा है, भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। यहाँ कवि कहते हैं कि जिस क्षण से जड़ चमकते हुए कण गतिशील बनकर प्राणों का संचार करने वाले कहलाए, जिस समय प्रथम उषा हँसी थी, जिस समय कमल दल मुस्कराए थे, जब मिट्टी में चेतन चमका था तथा प्राणों के झोंके आए थे, तभी से यह देश हमारा है। यह हम, हमें मन और प्राणों से भी प्यारा है। भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। यहाँ प्रथम मानव ने खोले नदियारे लोचन अपने, इसी नभ तले उसने देखे सत सत नवल सृजन सपने। यहाँ उठे स्वाहा के स्वर, ओ यहाँ स्वधा के मंत्र बने। ऐसा प्यारा देश पुरातन ज्ञान निधान हमारा है, भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। कवि यहाँ कहते हैं कि यहाँ मनुष्य ने सर्वप्रथम अपनी नींद से भरे हुए नेत्र खोले थे। भाव यह है कि इस देश में सबसे पहले ज्ञान का प्रकाश प्रकट हुआ था। उस समय इसने इसी आकाश के नीचे नवीन सृष्टि के निर्माण के सपने संजोए थे। यहीं पर सर्वप्रथम स्वाहा यानी कि त्याग की भावना शब्द उच्चारित हुआ तथा यहीं पर स्वधा के मंत्र बने थे। ऐसा हमारा प्राचीनतम देश ज्ञान का अक्षय भंडार है। यह देश भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। सतलज ब्यास चिनाब विस्ता रावी सिंधु तरंगवती, यह गंगा माता, यह यमुना गहर लहर रस रंगवती, ब्रह्मपुत्रा कृष्णा कावेरी वत्सला उत्संग सी, इनसे प्लावित देश हमारा, यह रसखान हमारा है, भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। कवि यहाँ कहते हैं कि हमारे देश में सतलज, ब्यास, चिनाब, वितस्ता, रावी एवं सिंधु नदियाँ लहरें लेती है, हुई प्रवाहित होती है। माँ गंगा, गहरी यमुना नदी अपनी लहरों के रस से आनंदित होती हुई एवं क्रीड़ा करती हुई बहती है। ब्रह्मपुत्रा, कृष्णा, कावेरी आदि नदियाँ अपने हृदय में वात्सल्य प्रेम के साथ साथ उत्साह के साथ वह बहती है। इनकी इन्हीं नदियों से हमारा देश रस अर्थात जल से तृप्त बना हुआ रहता है। यह भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। विंध्य सतपुड़ा नागा खसिया, ये दो ओघट घाट महा भारत के पूरब पश्चिम के, यह दो भीम कपाट महा तुंग शिखर चीर अटल हिमालय है पर्वत सम्राट यहाँ, यह गिरिवर बन गया, युगों से विजय निशान हमारा है, भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। कवि यहाँ कहना चाहते हैं कि हमारे देश में विंध्याचल, सतपुड़ा, नागा खसिया नाम के दो दुर्गम घाट है। इस देश के पूरब एवं पश्चिम के ये दो भीमकाय दरवाजे है। सदैव अटल रूप में खड़ा रहने वाला हिमालय पर्वत है। इस पर्वत का शिखर सबसे ऊंचा है। ऐसा पर्वतराज हिमालय हमारे देश में है, जो युगों युगों से हमारी विजय का प्रतीक बना रहा है। यह भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। क्या गणना है कितनी लंबी हम सबकी इतिहास लड़ी। हमें गर्व है कि बहुत ही गहरे अपनी नींव पर पड़ी। हमने बहुत बार सिरजी है कई क्रांतियां बड़ी बड़ी। इतिहासों ने किया सदा ही अतिशय मान हमारा है, भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। कवि यहाँ कहते हैं कि हमारे देश के इतिहास की लड़ियाँ बहुत लंबी है, इनकी गणना नहीं की जा सकती है। हमें इस बात का गर्व है कि हमारी संस्कृति की नींव बहुत ही गहरी गड़ी हुई है। यद्यपि समय समय पर हमें अनेक विरोधियों के विरोध का सामना भी करना पड़ा है, जिसके कारण हमने अनेक क्रांतियों को भी जन्म दिया है। इतिहास इस बात का साक्षी है कि ईश्वर ने इन विपत्तियों में भी हमारी पूरी सहायता की और हम विजयश्री होकर निकले। यह भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है।
है आसन्न भूत अति उज्जवल है, अति गौरवशाली औ छिटकी है वर्तमान पर बलि के शोणित की लाली। नव उषासी विजय हमारी विहस रही है मतवाली। हम मानव को मुक्त करेंगे, यही विधान हमारा है। भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। कवि यहाँ कहना चाहते हैं कि हमारा अतीत काल बड़ा ही उज्जवल एवं गौरवशाली रहा है। वर्तमान पर बलिदानों के खून की लाली चिटक रही थी। साथ में ही हमें यह भी विश्वास है कि आने वाला समय हमारे देश के जीवन में हंसती हुई उषा की मतवाली लाली को लेकर आने वाला है। हम यह प्रतिज्ञा करते हैं कि मानव को सभी प्रकार के बंधनों से उन्हें मुक्त कर देंगे, यही हमारा विधान है। यह भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। गरज उठे चालीस कोटि जन, सुन ये वचन उछाह भरे, कांप उठे प्रतिपक्षी जनगण, उनके अंतस्थल सिहरे। आज नए युग के नयनों से ज्वलित अग्नि के पुंज झरे, कौन सामने आएगा? यह देश महान हमारा है, भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। कवि यहाँ कहते हैं कि भारत के 40 करोड़ भारतवासियों ने वा, वासियों के उत्साह एवं जोश से भरे हुए वचनों की गर्जना सुनकर शत्रुओं के हृदय भय से कांपने लगे। आज उन देशवासियों को नवीन युग के सपनों को सजाने वाली आंखों से जलते हुए आग के गोले जर रहे थे। कहने का भाव यह है कि उनके नेत्रों से शत्रुओं को जला डालने वाला क्रोध टपक रहा था। ऐसे वीरों को देखकर कौन व्यक्ति उनके सामने आने का दुस्साहस कर सकेगा। कवि यहाँ कहते हैं कि ऐसा मेरा देश है, अर्थात कोई आ, कोई नहीं है ऐसा मेरा देश महान है, भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है।